देखिए टू फेस की white chocolate chip eye shadow palette है। इसके अंदर जो कहते हैं कि cocoa powder infuse soft and sugary eye shadow palette. ये जो है वो थोड़ी सी सेल में मैंने ख़रीदी थी, जिसकी वजह से I don't know, ये जो बहरहाल उसकी पैकेजिंग है ना वो बड़ी ही कोई आ, मतलब आपके सामने ही ज़रा बुरे ही हालों में है, लेकिन बहरहाल पैलेट अंदर से मैंने खोल के देखी थी, वो सलामत थी, उसमें कोई फॉल्ट नहीं था। सो ये जी पैकेजिंग जो है उतारने के बाद जो है ना वो पैलेट जो है वो इतनी चुन्नी मुन्नी सी है कि ऐसे आपके पाम में जो है ना वो बआसानी समा जाती है। और इसको जब हम खोलते हैं पीछे से जी हमारे पास देखने में ऐसे यहाँ पर उन्होंने एक लेजेंड सा बनाया हुआ है कि जी अंदर कौन कौन से शेड्स पड़े हुए होंगे और उनका क्या क्या नाम मौजूद होगा यहाँ पे। और इसको जब हम खोलते हैं तो ऊपर जो है ना वो हमारे पास मिरर मौजूद है और मिरर से नीचे जो है ना वो हमारे पास ये शेड्स मौजूद हैं। सो ये एक बड़ा सारा ना एक ऑलमोस्ट वाइट सा ऑफ वाइट सा शेड है जो कि बेस कलर जो है उसके लिए है। यानी कि <clears throat> आप सबसे पहले इसको अपनी आईलिड के ऊपर जो है ना वो अप्लाई करेंगे ताकि वो काइंड ऑफ एक ब्लैंक कैनवस तैयार कर दे जिसके ऊपर आपके कलर्स जो हैं वो अप्लाई करने के बाद नज़र आ सकें। क्योंकि ये वाइट चॉकलेट आती इस तरह की ना उनकी एक मेरे ख्याल में ब्राउन से कलर की भी आती है, जिसको I don't know brown chocolate या ब्लैक चॉकलेट थी वो, उसके अंदर जो है ना वो केस जो है ना वो ज़रा ब्राउन से कलर का है और अंदर थोड़े से ना सारे डार्क डार्क से शेड्स मौजूद हैं, जबकि ये उनकी वाइट चॉकलेट आती है जो कि अंदर सारे जो शेड्स आप देख रहे हैं कि बड़े ही लाइट लाइट से हल्के फुल्के से हैं अदर देन दिस वन. सो ये हमारे पास थोड़ा सा सिल्वरी ग्रे आ जाता है, ये थोड़ा सा हमारे पास बेज गोल्ड कलर आ जाता है, ये हमारे पास जो है ना वो ज़रा सितारों सितारों वाला ब्लैक कलर आ जाता है। और ये जो है वो हमारे पास आई शेडो आई लिड को प्राइम करने के लिए है, यानी कि ताकि आपका ब्लैंक कैनवस तैयार हो जाए। इसके अंदर हम शेड्स देखते हैं। <clears throat> सबसे पहले जो ब्लैंक कैनवस वाला शेड है ना वो ये है, ऑफ वाइट सा है। अगेन हम जो है ना वो top to bottom left to right लेकर चलेंगे। फिर हमारे पास ये शेड आ जाता है और ये जो है फिर हमारे पास <clears throat> शेड आ जाते हैं ये तीन। अब ये तीन जो शेड है ना वो इस वक्त हमारे पास ये ऊपर पहली वाली टॉप रो जो है ना ये उसके तीन शेड्स हैं। इसके बाद अब सेंटर वाली यानी कि मिडल जो रो है उसकी तरफ बढ़ती हूँ। जो मिडल रो है हमारे पास वो ये है। जब पिगमेंट का इसमें कोई मसला नहीं, कलर बहुत सॉफ्ट है, बल्कि काफ़ी ज़्यादा ही सॉफ्ट है क्योंकि आप हाथ लगाते हैं तो वो, और जो शेड्स हैं उनमें से चॉकलेटी वनीला किस्म की खुशबू आ रही है, <laughs> वो इंटरेस्टिंग। <laughs> जो आई शेडो हैं, उनमें से एक्चुअली जो बेकरी से नहीं आती vanilla और चॉकलेट टाइप की खुशबू, इन शेड्स में से एक्चुअली वो आ रही है। <coughs> अब मिडल रो जो है वो हमारे पास, उसमें ये शेड्स मौजूद हैं। जो लास्ट वन है वो बड़ा मैट ग्रे सा है, जिसको हम वो सीमेंट ग्रे सा नहीं कहते, उस किस्म का शेड है जो मैट है mixture of matte and shimmers हैं। इसमें अभी तक हमारे पास चार शिमर्स शेड्स आए हैं और तीन हमारे पास जो है ना वो मैट शेड्स आए हैं। और अब हम बढ़ते हैं लास्ट रो की तरफ़। सो लास्ट रो के अंदर जो है ना वो हमारे पास आ जाते हैं। लास्ट रो में ये शेड है। अच्छा पहली बात मैं आपको बता दूँ कि ये जो है ना वो नेचुरल लुकिंग makeup को टारगेट करते हुए बनाई गई है। इसमें वो ठा ठा किस्म के कोई रंग नहीं होने हैं और बड़े ही सटल, बड़े ही हल्के फुल्के से जो है ना वो एवरी डे लाइट किस्म के जो शेड्स हैं वो इसके अंदर मौजूद हैं with provision of one to two a little bit shimmery shades जिसकी मदद से आप जो है ना वो आई लुक को थोड़ा सा वो भी तैयार कर सकते हैं कि आप उसको ज़रा बना दें ग्लैमरस तैयार कर लें उसमें से। सो, लेकिन ओवरऑल जो हमारे पास शेड्स हैं वो बड़े न्यूट्रल बड़े म्यूटेड से बड़े स्किन लाइक टेक्सचर के हैं। So you get one blackie blackie जिसमें थोड़े से शिमर मौजूद है सिल्वर फिर हमारे पास एक सीमेंट ग्रे शेड मौजूद है। बाकी ये थोड़ा सा पीच है ये थोड़ा सा बहुत लाइट ब्राउन है और ये ऑलमोस्ट मैट बेज शेड है और ये मैट ऑफ़ वाइट शेड है। फिर हमारे पास ये थोड़ा सा पिंकी रोज़ी पिंकी सा जो है ना वो शिमर शेड है, ये बेज पिंक शिमर शेड है, ये थोड़ा सा गोल्डन शिमर शेड है और ये थोड़ा सा हमारे पास सिल्वरी सा शिमर शेड है और ये जो है ना ये बेज गोल्डन शिमर शेड है। सो यानी कि आप अगर इसके सारे कलर टोन्स के कॉम्बिनेशन को चेक करें ना तो इसके अंदर उन्होंने इंतहाई न्यूट्रल टोन्स जो हैं वो कंपाइल की हैं। यानी कि ऑफ़ वाइट हो गया, ग्रे हो गया, एक आधा छोटा सा लाइट ब्राउन हो गया, कुछ गोल्डन बेज हो गया, सिल्वर हो गया, ब्लैक हो गया, सो कुछ पीच हो गया। <clears throat> सो बड़े ही न्यूट्रल से ये शेड्स इसके अंदर मौजूद हैं। इसकी एक्चुअल प्राइस जो है वो फाइव के थी। आ, सेल के अंदर जो है ये मुझे तकरीबन <coughs> थर्टी थ्री के की मिली, thirty sorry three point three K की मिली है। सो this was ji Too Faced chocolate white chocolate chip. ये इसके अंदर हमारे पास शेड्स मौजूद हैं।